नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नॉलेज पंडित के आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों पर डे मैं आपके लिए प्रीवियस क्वेश्चंस के वीडियोस लेकर आता हूं। आज मैं आपके लिए लेटेस्ट वीडियो लेकर आया हूं भौतिक विज्ञान का। इसमें आपके लिए 50 क्वेश्चंस मिलेंगे और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग रिपीटेडली पूछे जा रहे प्रश्नों का ये सेट है। तो पूरा वीडियो देखिए और चेक करिए कितने क्वेश्चंस आपसे सही हो पाते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस द्रव का घनत्व सबसे कम है? तो पेट्रोल द्रव का घनत्व इनमें से सबसे कम है, राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि स्थिर वेग से चल रही गाड़ी में बैठा कोई बालक गेंद को वायु में सीधा ऊपर फेंके तो गेंद का क्या स्टेटस रहेगा? तो उपर्युक्त क्वेश्चन के अनुसार उसके हाथ में ही आकर गेंद गिरेगी। ये क्वेश्चन बहुत ही पूछा जाता है, आपने अगर एग्जाम दी है तो आपके लिए ये क्वेश्चन रैंडम देखने को मिला होगा। अगला प्रश्न है, दृढ़तांक निम्नलिखित में से किसका अनुपात होता है? दृढ़तांक निम्न में से किसका अनुपात होता है? तो आयतन प्रतिबल के साथ आयतन विकृति का अनुपात दृढ़तांक कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, बाइसिकल के पहिए में प्रयुक्त अरे या स्पोक बढ़ाती हैं उसका क्या? तो बाइकल के बाइसिकल यानी कि साइकिल के पहिए में जो स्पोक्स अरे प्रयोग की जाती हैं वो उसका जड़त्व आघूर्ण बढ़ाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता अधिकतम के कहाँ पर होती है? तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता अधिकतम ध्रुवों पर होती है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। असमान द्रव्यमान वाले दो पत्थर समान वेग से ऊर्ध्वाधर ऊपर फेंके जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी घटना घटित होगी? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा दोनों बराबर ऊंचाई तक जाएंगे। राइट answer हो जाएगा असमान द्रव्यमान वाले दो पत्थर समान वेग से ऊर्ध्वाधर अगर ऊपर फेंके जाते हैं तो दोनों बराबर ऊंचाई तक जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई जहाज नदी से समुद्र में प्रवेश करता है तो क्या होता है? तो जब कोई जहाज नदी से समुद्र में प्रवेश करता है तो वह थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है। नेक्स्ट है, दौड़ के दौरान धावक का गुरुत्व केंद्र कहाँ पर होता है? तो दौड़ के दौरान धावक का गुरुत्व केंद्र उसके पैरों के आगे होता है। अगला प्रश्न है, समुद्र के जल को किस प्रक्रिया के द्वारा शुद्ध किया जाता है? तो आसवन की प्रक्रिया है जिसके द्वारा समुद्र के जल को शुद्ध किया जाता है। नेक्स्ट है, वायुमंडलीय हवा पृथ्वी पर रखी जाती है कैसे? तो वायुमंडलीय हवा पृथ्वी पर गुरुत्व के द्वारा रोकी जाती है या रखी जाती है। नेक्स्ट है, एक कागज का टुकड़ा और एक क्रिकेट बॉल एक ही ऊंचाई से गिराए गए हैं, निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में दोनों एक साथ पृष्ठ पर पहुंचेंगे? तो कागज का टुकड़ा और क्रिकेट दोनों जब निर्वात में गिराया जाएगा तो दोनों ही एक ही स्थिति में पृष्ठ पर पहुंचेंगे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, धक्का सह प्रायः स्टील के बने जाते हैं क्यों? सॉकअप्स की बात हो रही है यहाँ पर। तो सॉकअप स्टील के इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि उसकी प्रत्यास्थता अधिक होती है।
नेक्स्ट है, पहिए में बॉल बेयरिंग का काम क्या होता है? तो गतिज ऊर्जा, गतिज घर्षण को बेलन घर्षण में बदलना बॉल बेयरिंग का काम है। राइट answer हो जाएगा गतिज घर्षण को बेलन घर्षण में बदलना बॉल बेयरिंग का काम होता है। स्टील से बनी गोलाकार गेंद को मरकरी के पात्र में डालने पर वह क्या होगी? तो स्टील से बनी गोलाकार गेंद को मरकरी यानी कि पारे के पात्र में डालने पर वह मरकरी के पृष्ठ यानी कि सतह पर तैरती रहेगी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा पाई जाती है कितनी? तो आर्द्रता के रूप में जलवाष्प की मात्रा वायुमंडल में उपस्थित होती है। तरल पदार्थ का घनत्व गर्म करने पर कैसा होता है? तो तरल पदार्थ का घनत्व गर्म करने पर कम हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लकड़ी के टुकड़े को पानी के नीचे पकड़कर रखने पर उस पर कितना उत्प्लवन बल होगा? तो एक लकड़ी के टुकड़े को पानी के नीचे पकड़कर रखने पर उस पर उत्प्लवन बल का मान जो है लकड़ी के भार से कम होगा। राइट answer हो जाएगा। क्या कारों में ऐसे बम्पर होने चाहिए जो टक्कर पर सिमट जाएं? यह संभव है? तो यदि होगा तो हाँ, क्योंकि वे टक्कर के प्रभाव को झेलकर यात्रियों की अवशोषण की सुरक्षा करते हैं। तो ऐसे टक्कर के सहने वाले बम्पर कारों पर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाहनों के टायर क्यों अच्छी प्रकार फुलाए जाते हैं? तो फिसलन से बचने और न्यूनतम घर्षण के लिए वाहनों के टायरों में अच्छे से फुलाने के लिए हवा भरी जाती है। भिन्न कोणों वाले परंतु समान ऊंचाई वाले दो आनत समतलों पर किसी गोले के लुढ़कने में क्या ऑप्शन इसमें से सही रहेगा? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा भिन्न कोण वाले परंतु समान ऊंचाई वाले दो आनत समतलों पर किसी गोले के लुढ़कने में एक ही गति होती है। राइट answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लाइफ जैकेट का सिद्धांत क्या होता है? तो लाइफ जैकेट व्यक्ति को उतराए रखता है और आयतन में वृद्धि कर देता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर है। स्पिन ड्रायर्स में गीले कपड़े निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया के द्वारा सुखाए जाते हैं? तो वॉशिंग मशीन के ड्रायर या सुखाने वाली मशीन में कपड़े जो हैं अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर सुखाए जाते हैं। कौन सा संघट्य अत्यधिक क्षतिकारक होगा? यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो टक्कर के बाद दोनों कारों की गति शून्य हो जाती है। जब ऐसी स्थिति आती है तो यह सबसे ज़्यादा क्षतिकारक स्थिति होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाड़ी एथलीट निम्नलिखित में से किसका लाभ उठाने के लिए लंबी कूद यानी कि लॉन्ग जंप से पहले दौड़ता है? तो खिलाड़ी या एथलीट लंबी कूद से पहले दौड़ लगाता है गति का जड़त्व पाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब झूले पर बैठा हुआ कोई व्यक्ति उस पर खड़ा हो जाता है तो झूले के दोलन की आवृत्ति कैसी हो जाती है? तो खड़े होने पर झूले के दोलन की आवृत्ति बढ़ जाती है। पानी की एक बाल्टी को केवल एक हाथ से ले जाने की बजाय दो बाल्टियों को अलग-अलग दोनों हाथों से ले जाना आसान होता है, कारण क्या है? तो ऐसा करने पर गुरुत्व केंद्र तथा संतुलन केंद्र पैरों पर आ जाता है, जिससे गिरते नहीं हैं और आसानी से चल सकते हैं। रॉकेट की गति निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षण सिद्धांत लागू करती है? तो रॉकेट की गति जो है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करती है।
यदि किसी साधारण कांच की नली और एक कांच की नली, केशिका नली, दोनों को पानी में बीकर में डाल दिया जाए तो निम्नलिखित में से किसमें उठेगा? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, यदि किसी साधारण कांच की नली और एक कांच की केशिका नली दोनों को पानी के बीकर में डाल दिया जाए तो पानी जो है ऑप्शन नंबर दोनों में ही ऊपर उठेगा, राइट answer हो जाएगा। पानी का पृष्ठ तनाव अपमार्जक मिलाने पर कैसा होता है? तो पानी का पृष्ठ तनाव अपमार्जक मिलाने पर बढ़, माफ़ करिएगा, घट जाता है। कुएं से पानी खींचने के लिए एकल स्थिर पुली का प्रयोग किया जाता है, कारण क्या है? तो कुएं से पानी खींचने के लिए पुली इसलिए प्रयोग की जाती है क्योंकि बल का प्रयोग सुविधाजनक दिशा में किया जाता है। अगला प्रश्न है, एक तांबे की छड़ और दूसरी इस्पात की, दोनों को पानी में डालने पर एक जैसा उत्क्षेप होता है, इस प्रकार दोनों कैसे होंगे? तो यानी कि दोनों समान आयतन के होंगे, तभी समान आयतन के दो अलग-अलग धातुओं के ऑब्जेक्ट को भी पानी में डालेंगे तो पानी का उत्क्षेप एक जैसा होगा। अगला क्वेश्चन है, बेग ग्राफ का ढाल निम्नलिखित में से किसको दर्शाता है? तो बेग ग्राफ का ढाल जो है त्वरण को दर्शाता है। नेक्स्ट है, यदि विराम अवस्था में एक बम छोटे-छोटे अनेक टुकड़ों में फट जाता है तो सभी टुकड़ों का कुल संवेग कितना होगा? तो सभी टुकड़ों का कुल संवेग जो है शून्य होता है, क्योंकि वह विराम अवस्था में छोटे-छोटे टुकड़ों में फट जाता है। किसी राइफल से गोली दागी जाती है जो फायर किए जाने के बाद पीछे हट जाती है, उस गोली के प्रति राइफल का गतिज ऊर्जा अनुपात निम्नलिखित में से कितना होता है? तो राइफल के प्रति गतिज ऊर्जा अनुपात जो है शून्य होता है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। नेक्स्ट है, एक ग्राम बर्फ को ज़ीरो डिग्री पर पूर्णतः पिघलाने के लिए कितना यांत्रिक कार्य करना होगा? तो एक ग्राम बर्फ को ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पूरा पिघलाने के लिए अस्सी जूल काम करना होगा। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर है। जब वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो द्रव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो द्रव पर द्रव उबलने लगता है। राइट answer हो जाएगा, यह प्रभाव पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी मोटर वाहनों के लिए डीजल तेल अधिक पसंद किया जाता है, कारण क्या है? तो भारी मोटर वाहनों के लिए डीजल अधिक पसंद करने का मुख्य कारण है उसमें अधिक क्षमता होती है और ईंधन की भी बचत होती है। बॉल पेन के सिद्धांत पर काम करता है तो पृष्ठीय तनाव के सिद्धांत पर बॉल पेन काम करता है। अगला क्वेश्चन है, पक्षियों को बहुत ऊंचाई पर उड़ते समय सांस की परेशानी क्यों नहीं महसूस होती है? क्योंकि उनमें अतिरिक्त वायु कोश होते हैं, इसलिए अधिक ऊंचाई पर उड़ने पर भी उनको सांस की परेशानी महसूस नहीं होती है। वायु की ऊर्ध्वाधर गति को क्या कहते हैं? तो इसे हम वायु प्रक्षोभ के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, दूध को मथने से क्रीम के अलग हो जाने का कारण क्या है? तो दूध को मथने से क्रीम के अलग हो जाने का कारण अपकेंद्रीय बल का सिद्धांत है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है।
अगला क्वेश्चन है, सोडा लाइम की एक बोतल को गर्दन से पकड़ा गया है और ऊर्ध्वाधर वृत्त से तेजी से घुमाया जा रहा है, बोतल के किस भाग के निकट बुलबुले एकत्रित हो जाएंगे? तो सोडा लाइम की बोतल में गर्दन के निकट जो है गोले या बुलबुले एकत्रित हो जाएंगे। निम्न कण एक ही गतिज ऊर्जा के साथ चल रहे हैं, उनमें से सबसे अधिक संवेग किस कण का होगा? तो सबसे अधिक कण अल्फा कण का होगा, इन सभी कणों की गतिज ऊर्जा को अगर देखा जाए तो। जब हम भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर आते हैं तो गुरुत्वाकर्षण का त्वरण जो है वो कैसा होता है? तो गुरुत्वाकर्षण का त्वरण जो है बढ़ता है जब हम भूमध्य रेखा से ध्रुव, उत्तरी ध्रुव की ओर जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट की गेंद को किस कोण से मारा जाना चाहिए ताकि वह अधिकतम क्षैतिज दूरी तक जा सके? तो इसे हम 45 डिग्री के क्षैतिज कोण से अगर हिट करते हैं तो वह अधिकतम दूरी तक जाएगी। पृथ्वी पर शरीर का अधिकतम भार कहाँ पर होता है? तो धरातल पर पृथ्वी का शरीर का अधिकतम, पृथ्वी पर शरीर का अधिकतम भार होता है। रेल की पटरियां अपने वक्रों पर किस कारण से बैंक की गई होती हैं या जोड़ी की गई होती हैं? क्योंकि रेलगाड़ी के भार के क्षैतिज घटक से आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्राप्त किया जा सकता है, इसीलिए उनको अपने किनारों पर वक्र कर दिया जाता है। न्यूटन के पहले नियम को हम क्या कहते हैं? तो जड़त्व के नियम के नाम से न्यूटन के पहले नियम को जानते हैं। जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव कैसा होता है? तो जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव घट जाता है। एक मकान की छत से भूमि की ओर एक पत्थर गिराया जाता है, उस पत्थर की गतिज यानी कि काइनेटिक ऊर्जा अधिकतम कब होगी? तो जब वह पत्थर जो है भूमि पर पहुंचने से ठीक पहले की स्थिति में होगा तब उसकी गतिज ऊर्जा अधिकतम होगी। तो दोस्तों ये टेस्ट सेट पेपर कैसा लगा आपके लिए कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर पूरा देखा है तो लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।